क्या अजमेर में रहकर civilservice, जो कि UPSC की IAS परीक्षा और RPSC की RAS परीक्षा है, की संपूर्ण तैयारी हो सकती है? क्या अजमेर में उन सभी विषयों की तैयारी हो सकती है जो सिविल सेवाओं के लिए ज़रूरी है? क्या हम अजमेर में रहकर इन परीक्षाओं के मेंस एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं? फिर एक सवाल आता है कि क्या अजमेर में रहकर इंटरव्यू की तैयारी भी इन एग्जाम्स के लिए की जा सकती है? फिर एक सवाल उठता है कि क्या अजमेर में रहकर UPSC की IAS परीक्षा और RPSC की RAS परीक्षा का एग्जाम ओरिएंटेड टेस्ट सीरीज हमको मिल सकती है क्या? क्या हम अजमेर में रहकर UPSC की IAS परीक्षा के ऑप्शनल सब्जेक्ट, जिसको हम हिंदी में वैकल्पिक विषय कहते हैं, क्या उसकी तैयारी कर सकते हैं? क्या हम अजमेर में रहकर current affairs, the Hindu newspaper, इन सबसे रिलेटेड चीज़ों की तैयारी भी कर सकते हैं? क्या अजमेर में रहकर UPSC ओरिएंटेड स्टडी मटेरियल मिल सकता है? क्या अजमेर में इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए भी कोचिंग अवेलेबल है? तो मैं नमस्कार, मेरा नाम arvindtiwari है और मैं एक IAS और RAS परीक्षा का कोच और साथ ही साथ अजमेर और आसपास के क्षेत्र में तैयारी करने वाले सभी बच्चों की तैयारी को आसान बनाने वाला एक प्रबंधक हूँ। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं अजमेर और अजमेर के आसपास जो भी बच्चे सिविल सेवाओं की तैयारी कर रहे हैं या भविष्य में तैयारी करने की सोच रहे हैं, उन्हीं के लिए कुछ प्रश्न और उन्हीं प्रश्नों और संदेहों का निवारण करने के लिए आया हूं। उन प्रश्नों के सभी प्रश्नों के उत्तर आज हम ढूंढेंगे जो सभी पेरेंट्स और बच्चों के जहन में रहते हैं कि क्या हम अजमेर में रहकर भी civilservice की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं और कर सकते हैं तो कैसे कर सकते हैं। तो कुछ प्रश्नों के माध्यम से आज हमारी चर्चा को हम आगे लेकर जाएंगे। पहला प्रश्न तो यही उठता है कि क्या अजमेर में रहकर civilservice, जो कि UPSC की IAS परीक्षा और RPSC की RAS परीक्षा है, की संपूर्ण तैयारी हो सकती है? तो मैं आपको आश्वस्त करता हूं कि हाँ, अजमेर में रहकर ही UPSC और RPSC के किसी भी परीक्षा की संपूर्ण तैयारी की जा सकती है, वो भले ही IAS और RAS की परीक्षा ही क्यों ना हो। संपूर्ण तैयारी का क्या तात्पर्य है? संपूर्ण तैयारी का तात्पर्य होता है कि हम प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू, जो कि इन परीक्षाओं के तीन स्तर हैं, उन तीनों स्तरों की तैयारी अजमेर में रहकर कर सकते हैं क्या? तो जी हाँ, अजमेर में रहकर हम ये तीनों स्तरों, तीनों लेवल्स की संपूर्ण तैयारी कर सकते हैं, इसमें कोई लेश मात्र भी संदेह अब नहीं है। ATC IAS institute लगातार इसके लिए प्रयास कर रहा है और हम लगातार सिविल सेवा की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए एक प्लेटफॉर्म बनाने का काम अजमेर में ही कर रहे हैं। दूसरा प्रश्न ये खड़ा होता है कि क्या अजमेर में उन सभी विषयों की तैयारी हो सकती है जो सिविल सेवाओं के लिए ज़रूरी हैं? तो जी हाँ, जैसे कि जनरल स्टडीज़, उसकी तैयारी अजमेर में हो सकती है। ऑप्शनल सब्जेक्ट, वैकल्पिक विषय की परीक्षा की तैयारी भी अजमेर में हो सकती है। और साथ ही साथ सी सेट, जो कि UPSC IAS के प्रीलिम एग्जाम का एक पार्ट है, उसकी तैयारी भी अजमेर में हो सकती है। तो संपूर्ण तैयारी का तात्पर्य प्रीलिम्स, मेंस और interview plus general studies, optional subject और सी सेट, इन सब की तैयारी अजमेर में रहकर अच्छे से की जा सकती है। इसमें अब कोई संदेह बाकी नहीं रह गया है। फिर पेरेंट्स और स्टूडेंट्स के मन में एक प्रश्न उठता है कि क्या हम अजमेर में रहकर इन परीक्षाओं के मेंस एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं? तो मैं आज आपको ये आश्वस्त कर देना चाहता हूं कि हाँ, हम मेंस एग्जाम के लिए अजमेर में रहकर संपूर्ण तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि मेंस एग्जाम्स का जो एक सबसे बड़ा पार्ट होता है वो होता है मेंस में आंसर राइटिंग करना, उत्तर लेखन करना। और अजमेर में रहकर हम RAS परीक्षा के लिए उत्तर लेखन 15 शब्द, 50 शब्द और 100 शब्द, साथ ही साथ UPSC की परीक्षा के मुख्य परीक्षा का 150 शब्द, 250 वर्ड्स और ऑप्शनल सब्जेक्ट के अंदर जो बड़े उत्तर आते हैं उन सब का लगातार उन्हीं एग्जाम्स की आंसर कॉपी की रेप्लिका बनाकर उन्हीं पैटर्न पे उसी तरह की बुकलेट्स और कॉपीज के माध्यम से हम प्रैक्टिस करवा रहे हैं। चाहे RAS की बुकलेट्स हो मेन एग्जाम्स की, चाहे वो UPSC के मेन एग्जाम्स का जो आंसर राइटिंग कॉपी हो, उसी तरीके से उसी पैटर्न पर हम आंसर राइटिंग रोज बच्चों को यहाँ पर करवाते हैं। तो मेंस की तैयारी भी संपूर्ण अजमेर में रहकर हो सकती है। फिर एक सवाल आता है कि क्या अजमेर में रहकर इंटरव्यू की तैयारी भी इन एग्जाम्स के लिए की जा सकती है? तो मैं आज आपको एक और आश्वासन दे देता हूं और ये अश्योर कर देता हूं कि अजमेर में रहकर पिछली परीक्षा जो RAS की हुई थी 2021 में, उस परीक्षा के इंटरव्यू प्रोग्राम को, मॉक इंटरव्यू को मैंने खुद लीड कर कर अजमेर में ही सफलतापूर्वक करवाया। और केवल वो मॉक इंटरव्यू प्रोग्राम ही नहीं कराया, उन सब कैंडिडेट्स जो कि इंटरव्यू के लिए अपीयर करने वाले हैं RAS एग्जाम में, उन सब के लिए बहुत ही शानदार वीडियो रिकॉर्ड करवाया और उन सब बच्चों को वो वीडियो रिकॉर्डिंग अवेलेबल करवाई और साथ ही साथ वो फीडबैक्स अवेलेबल करवाए ताकि वो अपने इंटरव्यू की तैयारी को एक धार दे सकें। और केवल एक नहीं, दो दो इंटरव्यू उनके करवाए ताकि वो एक इंटरव्यू में की गई गलतियों को ठीक कर कर दूसरे में अपना बेहतर प्रदर्शन दे सकें। साथ ही साथ इंटरव्यू के लिए 15 दिन का एक इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम हमने अजमेर में चलाया, जो RS 2021 के बच्चों के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहा। और मैं ये बताते हुए मुझे आज बहुत खुशी हो रही है कि उस परीक्षा की तैयारी, इंटरव्यू की तैयारी के लिए केवल अजमेर के ही बच्चे नहीं, अजमेर के आसपास के जिलों के बच्चे भी अजमेर आए, हमसे जुड़े और इंटरव्यू के लिए उन्होंने भी अपनी तैयारी को अंजाम दिया। तो हाँ, अजमेर में रहकर इंटरव्यू की तैयारी भी संपूर्ण की जा सकती है।
फिर एक सवाल उठता है कि क्या अजमेर में रहकर UPSC की IAS परीक्षा और RPSC की RAS परीक्षा का एग्जाम ओरिएंटेड टेस्ट सीरीज हमको मिल सकती है क्या? तो सभी स्टूडेंट्स आप बिल्कुल चिंता छोड़ दीजिए, चाहे वो UPSC की IAS परीक्षा की प्रीलिम्स एग्जाम हो, मेंस एग्जाम हो, या फिर RAS परीक्षा का प्रीलिम्स एग्जाम हो और मेंस एग्जाम हो, सभी के लिए हम यहाँ पर एक exam oriented dedicated test series programme चलाते हैं, जिसमें हम बच्चों को पिछले साल में आए हुए एग्जाम्स के पैटर्न के अकॉर्डिंग प्रिपेयर करते हैं और बच्चे उनमें एनरोल कर कर अपनी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन को और ज़्यादा निखार लेते हैं। तो हाँ, अजमेर में रहकर हम exam oriented test series programme complete कर सकते हैं, ये मैं आज आपको बता देने जा रहा हूँ। क्या हम अजमेर में रहकर UPSC की IAS परीक्षा के ऑप्शनल सब्जेक्ट, जिसको हम हिंदी में वैकल्पिक विषय कहते हैं, क्या उसकी तैयारी कर सकते हैं? तो ये सवाल बड़ा पेचीदा रहता है, क्योंकि rajasthan में ही, केवल अजमेर में ही नहीं, rajasthan में भी लगभग किसी भी जिले में डेडिकेटेड तौर पर ऑप्शनल सब्जेक्ट्स की प्रिपरेशंस नहीं करवाई जाती। और मुझे बताते हुए बहुत खुशी है कि अजमेर और अजमेर के आसपास के सभी बच्चों के लिए, और ये तो मैं rajasthan के सभी बच्चों के लिए कहूँगा कि आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट की तैयारी के लिए कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है। अजमेर में रहकर हम UPSC के मेन एग्जाम्स के ऑप्शनल सब्जेक्ट को बहुत डेडिकेटेडली लगातार प्रिपेयर करवा रहे हैं और हमारे बच्चे उस विषयों को यहीं रहकर तैयार कर रहे हैं। तो अब आपको ऑप्शनल की चिंता करने की भी ज़रूरत नहीं है, ये मैं आपको वादा करता हूँ। क्या हम अजमेर में रहकर current affairs, the Hindu newspaper, इन सबसे रिलेटेड चीज़ों की तैयारी भी कर सकते हैं? खासकर UPSC के तैयारी करने वाले बच्चों में ये बहुत बड़ा प्रश्न रहता है। तो मैं आपको एक, एक, एक ऐसा, आ, ऐसी बात बताने जा रहा हूं कि हम अजमेर में रहकर द हिंदू का एक टेस्ट सीरीज प्रोग्राम चलाते हैं और वो एक कंटिन्यूअस टेस्ट सीरीज प्रोग्राम होता है जो हम हर मंथ कंडक्ट करते हैं, जिसमें जो भी बच्चे IAS की तैयारी कर रहे हैं वो सब the Hindu test series programme लेकर करंट अफेयर्स की अपनी प्रिपरेशन को धार दे सकते हैं। तो अब आपको उसके लिए भी कहीं भटकने की, कहीं भी जाने की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। ये आश्वासन मैं और ये अश्योरेंस मैं अपनी तरफ से आपको देता हूं और ATC की पूरी टीम की तरफ से मैं आपको आश्वस्त करता हूं कि हम अजमेर में रहकर ये काम आपके लिए कर रहे हैं। फिर एक सवाल उठता है कि क्या अजमेर में UPSC के लिए बेस्ट फैकल्टी अवेलेबल है? तो मैं आपको बता दूं कि जो भी फैकल्टीज यहाँ पर चाहे IAS के एग्जाम के लिए पढ़ा रही हैं, चाहे RAS के एग्जाम के लिए पढ़ा रही हैं, वो सब वो हैं जो अपने विषय में कम से कम या तो पीएचडी कर रहे हैं या फिर वे वो व्यक्ति हैं जिन्होंने उन विषयों के अंदर विषयों को लेकर UPSC और RAS के जब पहले वैकल्पिक विषय हुआ करते थे उन विषयों में ऑप्शनल सब्जेक्ट की तैयारी कर कर परीक्षाएं दी हैं, परीक्षाएं क्वालिफाई करी हैं और उन्हीं विषयों को लेकर अपने इंटरव्यू भी दिए हैं। तो वो सब व्यक्ति हैं जिन्होंने इस रास्ते से गुजरे हैं और उन विषयों को लेकर अपनी तैयारियां की हैं। तो एक बेस्ट फैकल्टी सेट जो कि कम से कम पाँच से ज़्यादा साल का अनुभव रखते हैं, वो हमारे यहाँ पर आपको तैयार करेंगे। ऐसे फैकल्टी सेट के साथ में हम यहाँ पर काम कर रहे हैं। क्या अजमेर में रहकर UPSC ओरिएंटेड स्टडी मटेरियल मिल सकता है? तो मैं आपको आश्वस्त करता हूँ, सौ प्रतिशत अजमेर में UPSC के जनरल स्टडीज़ का कंप्लीट स्टडी मटेरियल, अजमेर में ही रहकर UPSC के ऑप्शनल सब्जेक्ट का कंप्लीट स्टडी मटेरियल और साथ ही साथ सीसेट का complete study material booklet format में, प्रिंटेड फॉर्मेट में, टाइप्ड फॉर्मेट में आपको मिलता है। साथ ही साथ क्लास नोट्स भी उसके साथ साथ अटैच कर कर आपको अवेलेबल कराए जाते हैं। तो आपको RAS और ias की परीक्षा के स्टडी मटेरियल के लिए चिंता करने की जरूरत नहीं है। हमारी टीम लगातार उसके लिए काम कर रही है और अपने स्टूडेंट्स के लिए सर्विस दे रही है। फिर एक और सवाल उठता है कि क्या अजमेर में इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए भी कोचिंग अवेलेबल है? तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि हाँ, हिंदी मीडियम के साथ साथ इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए भी ये खुशखबरी है कि हम अजमेर में ही RAS की इंग्लिश मीडियम में कंप्लीट प्रिपरेशन कराते हैं, ias की परीक्षा की इंग्लिश मीडियम में कंप्लीट प्रिपरेशन करवाते हैं, साथ ही साथ हिंदी मीडियम के विद्यार्थियों के लिए भी करवाते हैं। तो दोनों ही माध्यमों में, मीडियम्स में हम प्रिपरेशंस को अंजाम दे रहे हैं। Notes, study material, test series सब हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में हम कंडक्ट कराते हैं। तो किसी भी विद्यार्थी को अजमेर अपना घर छोड़कर बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। इन सभी प्रश्नों के उत्तर देकर मैं आपको, मुझे उम्मीद है कि आश्वस्त कर पाया हूँगा कि सिविल सेवाओं की तैयारी के लिए आपको एक प्रतिशत भी अजमेर से बाहर जाने की सोचने की ज़रूरत नहीं है। चाहे दिल्ली हो चाहे जयपुर, जो सब सुविधाएं दिल्ली और जयपुर में अवेलेबल हैं, अजमेर में वही सब सुविधाएं हम ATC इंस्टीट्यूट में हमारी पूरी टीम लगातार काम कर कर आपके लिए तैयार कर रही है। तो आपको एक प्रतिशत भी परेशान होने और कहीं पर भी भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं अपनी वाणी को विराम इसी के साथ देना चाहूँगा कि अजमेर को लोग सम्राट पृथ्वीराज चौहान की नगरी की तरह जानते हैं और इतिहास जानता है कि सम्राट पृथ्वीराज चौहान ने अजमेर से दिल्ली तक शासन किया था। तो मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि ये उल्टी गंगा कैसे बह गई, अजमेर का बच्चा जयपुर और दिल्ली पर कैसे डिपेंडेंट हो गया। अजमेर से पृथ्वीराज चौहान ने दिल्ली तक शासन किया था, तो अब हम अजमेर से ही जयपुर और दिल्ली सब फतेह करेंगे। मेरे सभी विद्यार्थी, सभी एस्पिरेंट्स अब बेफिक्र हो जाएं। अजमेर में ATC और arvindtiwari आपके लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म, बेहतरीन सुविधाओं से संपन्न एक पूरा प्रिपरेशन प्रोग्राम चला रहे हैं। बस आप जब भी सोचें कि आपको सिविल सेवा में जाना है तो अजमेर में आपके लिए एकमात्र डेस्टिनेशन है ATC। तो आप वहां आकर इन सेवाओं का लाभ ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.